हेलो फ्रेंड्स, NDC news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अर्चना कौशल। NDC news हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरीज। तो दोस्तों, देखना ये रहेगा कि आज NDC news में आपके लिए क्या है खास।
योग के फायदे जानकर लोग अब इसकी तरफ बढ़ रहे हैं। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो जिम छोड़कर योगा को अपना रहे हैं। लोगों का मानना है कि जिम से शरीर के किसी खास अंग की ही एक्सरसाइज हो पाती है, लेकिन योग से बॉडी के सारे पार्ट्स की एक्सरसाइज हो जाती है। इस कारण जिम में पसीना बहाने से बेहतर है कि आप घर बैठे अपना समय भी बचाएं और बिना किसी तकलीफ के बेहतर शरीर भी पा सकें। इन्हीं में से एक है अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम कई रोगों से लड़ने में कारगर माना जाता है। अस्थमा पीड़ित इस आसन से लाभ पा सकते हैं। तो चलिए आज आपको बताते हैं अनुलोम विलोम के फायदों के बारे में और इसे करने के सही तरीके की जानकारी देते हैं। योग करने से आपके शरीर का डाइजेशन भी सही रहता है और शरीर तभी फिट रह सकता है जब आपकी बॉडी का डाइजेशन सही हो। योग करने से आपको समय पर भूख लगती है और समय पर खाना खाने आपका डाइजेशन भी बेहतर बना रहता है। अपने आप को फिट रखने के लिए आप कई तरह के योगासन कर सकते हैं, लेकिन कहा जाता है कि प्राणायाम के ढेरों फायदे हैं। प्राणायाम करने से दमा, एलर्जी, साइनोसाइटिस, पुराना नजला, जुकाम आदि रोगों से निजात पाया जा सकता है। तो चलिए आज आपको बताते हैं योग के फायदों के बारे में। सबसे पहले चौकड़ी मार कर बैठें। इसके बाद दाएं अंगूठे से अपनी दाहिनी नासिका पकड़ें और बाईं नासिका से सांस अंदर ले लीजिए। अब अनामिका अंगुली से बाईं नासिका को बंद कर दें। इसके बाद दाहिनी नासिका खोलें और सांस बाहर छोड़ दें। अब दाहिने नासिका से ही सांस अंदर लें और उसी प्रक्रिया को दोहराते हुए बाईं नासिका से सांस बाहर छोड़ दें। दूसरी बार में आप जिस नासिका से सांस छोड़ रहे हैं उसी से दोबारा सांस को अंदर लेकर दूसरी नासिका से छोड़ना है। अनुलोम विलोम प्राणायाम के फायदे। अनुलोम विलोम करने से फेफड़े मजबूत होते हैं। इससे बदलते मौसम में शरीर जल्दी बीमार नहीं होता। अनुलोम विलोम प्राणायाम करके आप वजन कम कर सकते हैं। जी हाँ, ये पाचन तंत्र को दुरुस्त बनाता है, जिससे कि आप अतिरिक्त कैलोरी को भी जल्दी बर्न कर सकते हैं। अनुलोम विलोम मसल्स के लिए भी अच्छा माना जाता है। अनुलोम विलोम प्राणायाम तनाव या डिप्रेशन को दूर करने के लिए अच्छा है। अनुलोम विलोम करने का फायदा आपके लिए चौबीसों घंटे काम कर रहे दिल को भी मिलता है। यह दिल के लिए अच्छा है। कई योग गुरुओं का ये भी मानना है कि अनुलोम विलोम प्राणायाम गठिया के लिए भी फायदेमंद है।